आई पिल में हाट स्टॉपिंग मुवमेंट कल रात को हुआ लेकिन आज शाम को मैच स्टॉपिंग मुवमेंट हो सकता था जी हाँ इसी बड़ी खबर के साथ मैं जीए सुएग आपके लिएक आया हूँ एक ब्रांड न्यू एडिशन वाक रिकेट का और इस वक्त की सबसे बड़ी खबर यही है कि सन्राइजर्स हाइदराबाद के फास बॉलर टीन अटराजन कोरोना पॉजिटिव पाये गए हैं विजए शंकर और हाइदराबाद टीम के पांच सपोर्ट स्टाफ जिसमें मैनेजर फीजियो ट्रेनर भी मौजूद है उनको आइसोलेशन में का गया है लेकिन बाकी खिलाडी हाइदराबाद के नेगेटिव आए हैं उनका आटी पीसिया टेस्ट आज सुबह साड़े पांच बॉजे हुआ था जिसमें वो नेगेटिव आए और इसी वज़े से जो आज का मुकाबला होना है हाइदराबाद औ और कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं जिसके बाद खलबली मची कि क्या एक बार फिर आईपियल का जो फेस टू है वहाँ पर भी कही ना कई को अडचने ना आ आजाए आईपियल को लेकर लेकिन फिलाल यह मुकावला दिली और हाइदराबाद का चलने वारा है अपने स टीम ने यह माना है कि यह छे लोग ही उनके क्लोस कांटाक्ट हैं तो यह थी इस वक्त की बड़ी खबर एक बड़े खिलाडी से भी हम आपको मिलाएंगे आज के वाक्रिकेट में जी हां दुनिया के सबसे बहतरी डेथ ओवर स्पेशलिस्स उनका एक्स्क्लूजिव इंट तिक्यागी ने आखरी चार गेंज पर पल्टा मैच राजसान रॉयल्स ने पंजाब को रोमांचिक मुकाबले में दो रन से हराया अंतिम ओवर में पंजाब को सिर्फ चार रनों की दर्कार थी और उसके टीम के पास आठ विकेट बचे हुए थे राजसान ने टॉस हार कर पहले बल्लेबाजी करते हुए 185 रन बनाए इसके जवाब में 186 रन के लक्ष का पीछा करते हुए पंजाब किंग्स बीस ओवर में चार विकेट को कर 183 रन ही बना सकी पजाब की तरफ से माएंग अगरवाल ने 66 और कफ्तान के लराहुल ने 14 रन बनाए लास ओवर में कार्तिक ट्यागी के बॉलिंग से खुश हुए जस्पीद बुम्रा बुम्रा ने ट्वेटर पर लिखा क्या शानदार ओवर था कार्तिक ट्यागी ऐसे दवाव में खुद को शान्त रखना और टीम के लिए जीत दर्च करना शानदार था बहुत प्रभावशाली केल राहुल आईपियल में सबसे तेज 3000 रन बनाने वाले दूसरे बल्लेबास बने उन्होंने 80 पारियों में ये रिकार्ड अपने नाम किया क्रिस गेल ने 75 पारियों में 3000 रन बनाए थे आईपियल में ऐसा पहली बार हुआ कि जब दो खिलाडी उननचास के स्कोर पर पवेलियन लोटे हो केल राहुल और राजस्तान के ओपनर ये चेट सी जैसवाल भी उननचास रन पर आउट हुए पंजाब किंग्स ने आईपियल में बनाया अनोखा रेकॉर्ड पहली वार ऐसा हुआ कि जब एक पारी में पूरे 10 विगेट भारते गिंदबाज हों ने लिये पंजाब किंग्स के युवा थेस गिंदबाज अलचिप सिंग ने 32 रन दे कर 5 विगेट हासिल किये पंजाब किंग्स के बल्ले बाजो पर भड़के अनिलकुमले बोले ऐसा लगता है कि मानो इस तरह से हर ना हमारी आदत में शुमार होता जा रहा है खास तोर पर तब जब हम UAE में खेलते हैं विल्कुल साफ था कि हमें 19 वे ओवर तक मैच जीतना चाहिए था राजसान रॉयल्स को जीत के बावजूद लगा तगला जटका तैस समय में ओवर पूरा ना करने के कारण कप्तान संजू सैंसन पर 12 लाख होपे का जुर्माना लगा सेवाक का पंजाब किंग्स पर तीका हमला बोले बच्चों के डाइपर भी इतनी तेजी से नहीं बदलते जितनी रफ्तार से वो अपनी प्लेइंग 11 बदलते हैं सेवाक पंजाब किंग्स के मेंटॉर रह चुके हैं आईपिल में आज दिल्ली बनाम हाइदरबाद होगा विलिमसन के सामने कफ्तानी का टेस्ट पास किया तो पंज की दिल्ली अंग तालिका में पहुँचेगी नमबर वन पर आईपिल फेज वन से पहले कंदे में लगी चोट की वज़े से श्रह सायज नहीं खेल पाये थे अब वो फिट होकर टीम में वापस आ चुके हैं उनकी मौजोदगी दिल्ली की बैटिंग को मजबूती देगी डेविड वर्नर की बेटी एवा वर्नर ने किया संराइजस हाइदरबाद के लिए चियर कहा गुड लग फो टुनाइट रवी चंदर आश्विन T20 क्रिकेट में 250 विकेट पूरे कर सकते हैं इसके लिए उन्हें सिर्फ एक विकेट की जरूवत है अब तक सिर्फ दो भारते गेंद बाजो अमित मिश्रा और प्यूस चावला ने ही इस फॉर्माट में 250 से जादा विकेट लिये हैं दोनों के नाम 265 विकेट है बेटे अरजुन के साथ UAE के बीच पर इंजॉय करते नजर आये सचिन तेंदुलकर सचिन ने अपने इंस्टाग्राम पर फोटो शेयर की जिसमें वे अरजुन के साथ बीच पर इंजॉय करते देख रहे हैं अरजुन मुंबाई इंडियन्स की टीम में है ले वो जब तक IPL में खेलेंगे तब तक वो बैंगलोर के लिए ही खेलेंगे इंग्लेंड और न्यूजिलेंड पर जम कर बरसे शोय बक्तर कहा अब पाकिसान क्रिकेट बोर्ट को समझ जाना चाहिए कि हमारे लिए कोई स्टैंड नहीं लेगा PCB को खुद अपने लिए स्टैंड लेना होगा अगर मैं PCB का अध्यक्ष होता तो आने वाले समय में इंग्लेंड और न्यूजिलेंड के दौरे पर नहीं जाता और सुरक्षा की कमी का ही हवाला देता इंग्लेंड की काउंटी चैंपेंशिप के दौरान मैदान पर उत्रा हेलिकॉप्टर प्लॉस तशायर और डरम के बीच मैच के दौरान मेडिकल एमर्जंसी की वज़े से बीच मैदान पर हेलिकॉप्टर को उतारा गया दरसल स्टेडियम के पास मौजूद एक पेशन को मेडिकल ट्रीट्मेंट की जरुवत थी और इस वज़े से एर एमर्जंस को मैदान में उतारा गया भारत पाकिसान की T20 वर्ल कप की टिकेट अगले हफते से मिलने शुरू हो जाएंगे वैक्सीन ले जोके फैंस को स्टेडियम में आने की अनुमती है T20 वर्ल कप में 60 फीसे दी फैंस को स्टेडियम में आने की अनुमती मिल सकती है भारती महिला टीम की कप्तान मिथाली राज निया उस्टेलिया के खिलाब पहले वंडे मैच में अपने करियर की 20,000 रन पूरे किये मिथाली ने फर्स क्लास क्रिकेट लिस्टे और T20 सभी को मिला कर 20,000 रन पूरे किये और जैसा कि मैंने आपको वाक रेकेट में ये वादा किया था कि मैं आपको एक exclusive इंट्रियू दिखाऊंगा एक सबसे बहतरी डेथ ओवर बॉलर का जिहां अमारे समधाता कुंतल चक्रवती ने बात करी है भूवनेश्वर कुमार से देखे वो क्या कहते है आई पिल में ये जो स्टिंट है क्या ये आने वाले जो वल्ट कप है इसमें भी आपको कही ना कहीं हेल्प करेगा कहीं ना कहीं कि सेम कंडिशन्स है यही मैदानों पर मैंचिस खेल ले जाएंगे शार्जा अबुदा भी दुबई बिलकुल मिलेगी क्योंकि जैसे सब ती तो कहीं ना कहीं एक सब यूस्टू हो जाएंगे उस कंडिशन के इस वेधर के तो काफी हल्प मिलेगा बहुत कूल रहते हैं शांत रहते हैं कोई भी बल्लेवास के सामने आप नर्वस हुए हैं ऐसे कोई बल्लेवास कीपेंटी क्रिक्ट में नहीं वह एक नेच्छल को इतनी बॉल पर इतने चाहिए और मुझे मेरे मैं बॉलिंग कर रहा हूं तो मैं कोशिश करता हूं कि मैं एक-एक बॉल का जो प्रॉसेस है जो फोकस है बॉल डालने का उस पर ध्यान दूं तो उससे वो नर्वसने काफी कम हो जाती है क्या इस बार आप एक और तोर पर करने के लिए तैयार है तो पूरी कोशिश करूँगा क्योंकि अगर आप देखेंगे टेटोंटी में कम और सोते हैं और अगर मुझा मिलेगा तो पूरी कोशिश करूंगा बड़े टोर्नमेंस होते हैं इंपक्त परफॉर्मेंस करते रहते हैं 2013 में चैंपियंस ट्रोफी मे सब्सक्राइब कर सकता हूं कि हर साल आप परफॉर्म करते रहते हैं आई पील में और जो पोर ग्रूप है बोलर्स के उनको भी गाइड करते हैं तो इस तरह की रिस्पॉंसिबिलिटी निभाते निभाते क्या आप अंतराश्च्री क्रिकेट में और भी ज्यादा क्या एक गिंद्वास बन गए हैं तो नहीं बोलूँगा अपनी कुछ में जाके अलग अलग टीम के अगेंस डिफेंट डिफेंट कंडिशन विकेट का आप खेलते हैं तो अब को और अच्छा पर्फॉर्मेंस नहीं कर पाई है सबसे नीचे हैं बट जो फर्स आ चुका है मुसके बारे बिलकुल नहीं सोच रहे हैं हाँ अगर हम चाहते थे कि साथ में से तीन या चार मैसों जीतते तो हम एक पॉइंट से बल में होते हैं पोजिशन पर अभी भी जो हमारे पास चांस है है क्वालिफाइब करने का बट बहुत मुश्किल काम है बट इंपॉसिबल नहीं है क्योंकि पहले भी ऐसा हुआ है अगर लास्ट लास्ट आइपल जो दुबई में होई तो उसमें आद देखेंगे हमें लास्ट के च्छे में से पांच मैं जीते हैं वो जीते तो हम प्ले बहुत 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 धन्यवाद बेस्ट वेशिस थैंक यू सो मुच थैंक यू सबसे पहले रिशाप पंच शिकरदवन प्रित्विश और डाइनामिक डूओ यह है डानामिक क्रायो राधर मैं कहूंगा डेली कैपिटल्स का साथी साथ श्रय साहिया जो चोट के बाद ब इंट्रीव हमने आपको दिखाया बाग्रिकेट में आज वो भी आपके टीम में होने चाहिए कगी सो रबाडा और साथी साथ आवेश खान क्योंकि आवेश खान पॉपल कैप की रेस पे नंबर दो पर हैं जी हां तो जल्दी से आपने आपको आपने देख लिया कि कौन को तक लाड़ी आपके फैंटेसी टीम में होने चाहिए